आज की डेट में एक्सपेंडिचर इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि हमें सोर्स ऑफ़ इनकम की ओर ज़्यादा फोकस रखने की नीड है। खैर छोड़िए, चलिए बढ़ते हैं आज एक ऐसे स्टॉक की तरफ़ जो कि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग होते हुए वो कंपनी ग्रोथ और एक्सपेंड होने का दमखम भी रखती है। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस कंपनी का primary business trading of shares, securities और कमोडिटीज में है। इस कंपनी में नेगेटिव पॉइंट्स के मुकाबले पॉजिटिव पॉइंट्स कहीं ज़्यादा हैं। देखो, लास्ट फाइव इयर्स का C A G R double one seven point four two percent का रहा, जो कि अपने आप में काफ़ी बड़ी बात है। साथ ही लास्ट थ्री इयर्स का रिटर्न ऑन इक्विटी ट्रैक काबिल तारीफ़ रहा 44.48 परसेंट। अब एक नज़र प्रॉफिट ग्रोथ की ओर डाल लेनी चाहिए। 2017 में कंपनी को वन करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। 18 में ये 31.21 करोड़ का देखने को मिला, लेकिन इसके बाद कंपनी ने क्या ही रफ्तार पकड़ी। 19 में प्रॉफिट 50.58 करोड़ का रहा, तो वहीं 20 में नेट प्रॉफिट 71.03 करोड़ और 21 में प्रॉफिट बढ़कर 146.71 करोड़ का हो गया। हम सभी अंदाजा लगा सकते हैं प्रॉफिट और सेल्स ग्रोथ कैसी रही। इनके पास प्रीवियस ईयर 121 करोड़ का फ्री कैश फ्लो अवेलेबल था, लेकिन वो इस बार बढ़कर 163 करोड़ का हो गया। अब कुछ ऐसे पॉइंट्स मैं आपके साथ कवर करना चाहूंगा जहां काफी हद तक कंपनी की पिक्चर क्लियर हो जाएगी। शेयर का करंट मार्केट प्राइस अभी इंट्रिंसिक वैल्यू से कम है। दूसरा, अभी ये स्टॉक ओवरबोट जोन में भी नहीं है। इसका आर एस I 45 जो कि मिड रेंज में ही दिखाई देता है। मिनिमम कैपिटल के साथ हम कंसिडर कर सकते हैं। कंपनी पर कोई भी रेड फ्लैग नहीं है और बैंक एफडी की कंपैरिजन में ये स्टॉक कहीं ज़्यादा अच्छा रिटर्न देता है। काफ़ी शानदार रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 60.4 परसेंट और रिटर्न ऑन इक्विटी 50.3 परसेंट का रहा। कंपनी की मार्केट कैप भी अच्छी खासी बनी हुई है, लेकिन इसमें डेली बेसिस पर वेरिएशन देखने को मिलते रहते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न को लेकर भी हमारी कोई शिकायत नहीं। चलिए अब कंपनी के नाम को भी डिस्क्लोज कर लेते हैं। Daulat investment limited. I hope इस कंपनी की वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आप सभी के लिए बेनिफिशियल और प्रॉफिटेबल जरूर रहेगी। याद रखना, हर एक स्टॉक को लाइटली नहीं लेना चाहिए। फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल है तो फिर कमेंट बॉक्स में पूछना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.